सो, शुरू करते हैं ब्लॉग और मैं निकल चुकी हूँ कनाट प्लेस के लिए। और कनाट प्लेस जैसे ही मैंने वहाँ पे पहुँचा तो मैंने देखा कि आसपास बहुत सारा खेलो इंडिया का पोस्टर लगा है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पोस्टर के साथ फ़ोटोज़ वगैरह ले लिया जाए, क्योंकि ये बहुत अच्छा क्यूट लग रहा था। अगर मुझे ऐसे कार्टून मेरा पोर्ट्रेट बनाया जाए तो ऐसा ही बनेगा। तो हमने वहाँ पे एक दो फ़ोटो वोटो क्लिक करा, जिसको मैंने कहीं भी पोस्ट नहीं किया, वो मैं अपना स्टोरेज भरने के लिए मैंने उसको क्लिक कर लिया। ये मेरी गंदी आदत है, मैं अपनी स्टोरेज ऐसे फुल करके रखती हूँ कि पूछो ही मत। अगर आपको एक फ़ोटो भी क्लिक करना है तो आपके फ़ोन को दस मिनट तक छेड़ना और स्पेस बनाना पड़ता है। और तो और फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करने के बाद ये मैं निकल चुकी हूँ भ्रमण पे। और यहाँ देख रहे हैं मैं ऐसे भूचरो, जो भू पे चलते हैं उसको भूचर बोलते हैं, तो भूचरों की तरह मैं यहाँ पे भ्रमण कर रही हूँ। और भ्रमण करते करते मैंने अपने लिए कुछ कुछ चीज़ें देखा। फिर मैंने देखा कि अरे मुझे तो कोई बालक समझ के मुझे खिलौना, जिसको टॉयज़ बोलते हैं, खिलौने टॉयज़ मुझे दिखाने लगे। मैंने बोला अरे मैं बच्ची, इतनी भी बच्ची नहीं हूँ कि मैं टॉयज़ लेने लगूँ। तो फिर मैंने उनको छोड़ा। फिर मैंने सोचा बैलून ले लेती हूँ। फिर मैंने सोचा बैलून भी आखिर मैं किसके लिए लूँ, लो तो मैं इसलिए मैं ली नहीं। और यहाँ पे मैं अपने लाइक जल्दी में ऐसे ही, मैंने उनका टॉयज़ नहीं लिया ना, इसके लिए तो ऐसा हो गया कि वो लोग गुस्सा हो गए मेरे से, ऐसे गुस्से होकर के देख रहे थे मुझे।
और जो मैंने
मैंने बोला कोई बात नहीं, मैं भूत से नहीं डरती तो मैं उन लोगों से क्या डरूंगी। और इसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा और घूमते घूमते मैंने इवनिंग कर दिया। और इवनिंग होने हो जाने के बाद मैं सोची कि अब निकल लेती हूँ घर, क्योंकि मेरे पैर को चाहिए रेस्ट। तो ये जब मैं जा रही थी तो मुझे ये व्यू बहुत अच्छा लगा, शानदार लगा। तो मैंने सोचा कि इतना अच्छा व्यू है तो क्यों ना अपने सब्सक्राइबर को भी दिखाया जाए। सब्सक्राइबर हमारे फैमिली है। मैं वैसे अगर मुझे कुछ अच्छा लगता है तो मैं जैसे फैमिली को वीडियो कॉल करके दिखाती हूँ, वैसे मैंने आप लोगों के लिए सोचा है क्यों ना इसे रिकॉर्ड कर लिया जाए। और आप भी देख सकते हैं बहुत अच्छा व्यू लग रहा है। और इसके बाद मैं नोएडा पहुंची। जैसे ही मैं नोएडा के बॉर्डर से एंट्री ले रही थी तो मुझे ये बुद्ध भगवान का जो स्टैचू है ये भी बहुत खूबसूरत लगा, तो मैं सोची ये भी आप लोगों को दिखा दूं। और इसके बाद मुझे लगी थोड़ी सी भी भूख। और ये देख सकते हैं मेरा फेस तो ऐसे ग्लो कर रहा है जैसे कि I don't know मेरे लाइफ में क्या क्या चल रहा है, लेकिन क्या पता मेरे लाइफ में कैसा भूचाल चल रहा है। फिर मैंने अपने गाड़ी में फ्यूल डलवाया। फ्यूल डलवाने के बाद मैं पहुंच गई डायरेक्ट हल्दी हल्दीराम, क्योंकि मुझे लग गया था भूख। और खाना खाया और खाना अभी खाया नहीं, मैं खाने का भी वेट करूँ। और जब तक वो लोग हमारा फूड प्रिपेयर कर रहे थे तब तक मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को फिर से बाहर का व्यू दिखा दिया जाए, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो मैंने आप लोगों को बाहर का व्यू दिखाया। व्यू दिखाते दिखाते मुझे लगा कि मैं अपना थोड़ा शकल देख लेती हूँ। जब मैं शकल देख रही थी तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था। मैं सोच रही थी कि ओ my God how I am looking very good. फिर ये लाइट चमक गई मेरे ऊपर और इसके बाद बैठी रही बैठी रही बैठी रही, मेरा खाना अभी तक नहीं आया। और बैठे बैठे मैं यहाँ पे एक दो रील्स देखा। रील्स देखने के बाद मुझे लगा कि ओ my God, अब फ़ोन रख देते हैं साइड, क्योंकि आ, मैं इतना ज़्यादा फ़ोन नहीं चलाती हूँ। मेरे फ़ोन का जो स्क्रीन टाइम आता है वो बहुत कम आता है। फिर मैं आप लोगों को देखने लगी कि अभी मैं क्या करूँ, मैं फिर सोच रही थी, तभी सोचते सोचते मेरा फूड आ गया। फूड जैसे ही आया मुझे तो एक बार में लगा कि मैं टूट पड़ूँ उसके ऊपर। फिर मैंने थोड़ी सी शांति दिखाई। वैसे मेरे पेट की हालत ऐसी थी कि मुझे टूट पड़ जाना चाहिए, बट मैंने थोड़ा शांति दिखाया, पेशेंसली, स्मार्टली और बहुत ही अच्छे से रिएक्शन दिया वहाँ पे। और मैंने बड़े प्यार से फूड को टेस्ट करके खाया। जल्दी जल्दी खाने पे टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है, सो, मैंने आराम से प्यार से टेस्ट ले ले करके खाया। और मुझे हल्दीराम का फूड बहुत पसंद है, लेकिन क्या है ना, पसंद जब जो चीज़ें मुझे बहुत पसंद आ जाती है मैं उसके बिना रह नहीं पाती और मैं इतना खा लेती हूँ कि फिर मुझे वो नापसंद हो जाता है। फिर लॉन्ग टाइम बाद मुझे फिर से पसंद आता है। तो अभी मैंने वहाँ का फूड इंजॉय किया, मस्त पढ़ा पराठे खाए। और आप मुझे पराठे खाते हुए देख रहे हैं, हो सकता है बहुत सारे लोगों को, जो लोग भी अगर मेरे साथ डिनर और लंच करना चाह रहे हैं ना, मैं उन लोगों को कहना चाह रही हूँ कि थोड़ा पेशेंस रखो, थोड़ा वेट करो और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ। जब बहुत ज़्यादा जगह जाएंगे तो एक मीटअप रखेंगे, बढ़िया आप लोगों को खाना पीना, पराठे, पनीर धनीर जो भी होगा वो सारी चीज़ें मेरी तरफ से आप लोगों को पार्टी ट्रीट रहेगा। बाकी ये जो भैया हैं हल्दीराम वाले, ये मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं और जैसे ही मैं जानती हूँ जाती हूँ वहाँ पे तो मुझे बहुत ही अच्छा वीआईपी ट्रीटमेंट देते हैं, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इसके बाद मैंने खाना को एंजॉय किया। खाना को एंजॉय करते करते मैंने भगवान का धन्यवाद किया कि उन्होंने मुझे इतना अच्छा फूड मुझे दिया। फिर मैं चावल के बिना तो कैसे ही रह सकती हूँ, मैं तो हूँ प्योर बिहारी, मुझे चावल दाल चाहिए, चाहे मैं फाइव स्टार में जाऊँ या मैं कहीं भी जाऊँ। तो मैंने चावल दाल खाना बिल्कुल नहीं छोड़ा, मैंने चावल दाल खाया। और मेरा जो ओरिजिन है मैं उसको कभी नहीं भूलती। कुछ लोग मुझे टपड़ी कहने लगे हैं, छपड़ी कहे हैं साथ कमेंट में, बट उनको धन्यवाद कि मैं छपड़ी लग रही हूँ। कोई बात नहीं, आप मुझे जैसा भी कहना चाहें आप कह सकते हैं, वो आपका मुंह है। और मैं अपने कामों में और मैं अपने लाइफ में बहुत बिजी हूँ, मुझे इन सब चीज़ों के लिए बिल्कुल टाइम नहीं है। और जैसे ही मैंने खाना खाया तो मुझे ध्यान आया कृष्ण भगवान का, तो मैंने सोचा चलो इसी बात पे वृंदावन हो आते हैं। तो मैं निकल गई हूँ वृंदावन के लिए। मेरा प्लान तो ऐसे चुटकी बजाते जैसे आपने पलक झपकाया और मेरा प्लान बन के रेडी हो जाता है। और ये देख सकते हैं शाम के बज रहे हैं सात समथिंग और मैं निकल गई वृंदावन के लिए। जैसे ही मैं वृंदावन पहुँची तो मुझे वहाँ पहुँचने के बाद मंदिरों के दर्शन किए। वहाँ पे फ़ोन अलाउ नहीं था, इसलिए मैंने वीडियोज़ नहीं बनाए और मैं वहाँ वैसे मन की शांति के लिए गए थे तो मैंने सोचा वीडियोज़ को साइड कर देते हैं। और बढ़िया वहाँ पे पूजा वूजा किया। पूजा वूजा करने के बाद मैंने सोचा कि चलो आज थोड़ा टाइम, देखो वृंदावन में जाती रहती हूँ लेकिन ऐसा नहीं कि मैं बहुत लेट जाती हूँ वहाँ, तो कभी भी ना वहाँ पे चीज़ें लाइक ओपन नहीं रहते हैं, पब्लिक सो जाती है, बारह एक बजे सो जाते हैं और तब मैं जाती हूँ वहाँ। तो यहाँ पे मैं जैसे ही वहाँ पहुँची फिर मैंने सोचा ये मैं भाग भाग के I don't know कहाँ जा रही हूँ। फिर मैंने देखा कि यहाँ पे मसाला डोसा बन रहा था तो मैंने सोचा अब डोसा खा लिया जाए। फिर मैंने यहाँ पे भी खाया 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 खाया। आज के लिए बस इतना ही। Thank you guys, bye, love you guys.